मार्ग सीर्स महीने के सुकल पक्ष को पढ़ने वाली एकादसी को मुख्षदा एकादसी कहा जाता है मुख्षदा एकादसी का तातपज है मुख का नास करने वाली इस एकादसी को पित्रों को मुख्ष दिलाने वाली एकादसी भी कहा जाता है मानेता है कि इस दिन व्रत करने से व्रतियों के सभी पापों का नाज होता है और उनकी मनो कामना की पूर्ती होती है यह सभी प्रकार के भोग दिलाने में उत्तम मानी गई है इस दिन गीता जैनती भी मनाई जाती है क्योंकि इस एकदसी के दिन भगवान श्री किष ने पारण मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दे और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं साल 2022 में मुख्षदा एकादसी 4 दिसंबर 2022 दिन रविवार को है एकादसी तीथी का प्रारम 3 दिसंबर 2022 को सुबे 5 बच के 49 मिनट से और एकादसी तीथी की समापती 4 दिसंबर को सुबा 5 बच के 34 मिनट पर उदियाती थी के अनुसार 4 दिसंबर को मुख्षदा एकादसी किय जाना उत्तम है एक दसी का पारण 5 दिसंबर को सुबा 6 बच के 55 मिनट से सुबे 9 बच के 1 मिनट तक व्रत की विधी पुराडु के अनुसार दसमी तिथी को साम को सुर्यास के बाद भोजन नहीं करना चाहिए और रातरी में भगवान का ध्यान करते हुए सोए एक दसी व्रत रखने वाले को अपने मन को सांथ एवं इस्थी रखे किसी प्रकार की द्विश भादन भावना क्रोद मन में ना लाएं एक दसी को तामबा चांदी चावल और दही का दान करना उचित होता है प्राता काल सूर्यों दे से पूर्व उठकर इसनान करें सच्छ वस्त्र धार रख का संकल्प लेना चाहिए इसके बाद भगवान विश्णु का सोर सो उपचार से पूजन करना चाहिए इस दिन केवल फलो का ही भोग लगाना चाहिए और समय समय पर भगवान विश्णु का नाम जब सुमिरन भजन करना चाहिए रात्री में पूजन के बाद जाकरण करना चाहिए अगले दिन द्वादसी को समया अनुसार पारड करना चाहिए किसी जरूरत मन्द व्यक्ति या ब्राम्मर को भोजन वर्तान दक्षडा देनी चाहिए इसके बाद स्वयम को भोजन ग्रहड करने के व्रत खोलना चाहिए मोक्षडा एकादसी का महतु मोक्षडा एकादसी बहुती फलदाई मानी जाती है जो लोग पूरे विदी विदान से पूजा अर्चना और उप्वास करते हैं उन्हें मोक्षडा की प्राप्ति होती है इस व्रत को करने से भगवान विश्णू जी और लश्मी जी के क्रिपा प्राबनी रहती इस व्रत के प्रभाव से मनुस्य के पूर्वजों को मोक्षडी प्राप्ति होती है और उन्हें कर्मों के बंदन से मुक्ति मिलती है मोक्षडा एकादसी की कथा श्री किष्ण ने युदिस्टिर को सुनाई थी प्राजीन काल में चंपक नगर नाम का एक राजे था जिसमें एक वैखानस नामक राजा राजे करता था वैखानस के राजे में चारो वेदो के ग्याता ब्रामर रहते थे राजा वैखानस को अपना राजे बेहत प्रिय था वह अपनी प्रजा को पुत्र की भाती पालन करता था एक रात राजा को बहुत दूरा सप उसने देखा कि उसके पूरवज नरक में पड़े हैं या देख कर वा बहुत दुखी हुआ वो उन्हें नरक से निकालने के गोहा लगा रहे थे राजा ने ब्रामडों से का हे ब्रामड देता या देख मुझे बहुत दुख हो रहा है मैं उन्हें नरक से बाहर निकालना चाह ब्रामडों ने कहा हे राजन यहां पास ही में एक ग्याता परवत रिसी का आसरप है जो भूतभवी सिवरतमान के ग्याता है वहां आपकी समस्या जरूर हल हो जाएगी या सुनकर राजा वैखानस रिसी मुनी के आसरम में गए वहाँ जाकर उन्होंने बोला हे स्वामी आपकी क्रिपा से मेरी राज में सब कुसल मंगले लेकिन मुझे जो स्वपन आया था उसमें मेरे पित्तर नरक भूग रहे हैं मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूं मैं बहुत आसाहाई महसूस कर रहा हूं मैं उन्हें नरक से किस तरह निकालू राजा की बास सुन परवत रिसी ने कहा महराज मार्ग सीस मास के सुखल पक्ष में जो एका दसी आती है उसका वरत कीजिए विदी रिधान से पूजा कर दान पुन्न करें उस वरत के प्रभाव से आपके पितर नरक से मुक्त हो जाएंगे जैसा रिसी मनी ने कहा था ठीक राजा ने ऐसा ही किया इस वरत के प्रभाव से राजा के पितर नरक से मुक्ती पा गए जैस्री केशन